हेलो दोस्तों, पिछले पार्ट में मैंने आप लोगों को डिस्कस कराया था कि INCOME FROM HOUSE PROPERTY कैसे कैलकुलेट किया जाता है। मैंने एक फॉर्मेट डिस्कस किया था और साथ ही साथ आपको बताया था कि उस पूरे फॉर्मेट में दो चीज़ें ऐसी हैं जो आपको समझनी है। सबसे पहले है कि GROSS ANNUAL VALUE हम कैसे कैलकुलेट करेंगे और दूसरा इंटरेस्ट ऑन लोन कैसे कैलकुलेट करेंगे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं पूरी तरीके से GROSS ANNUAL VALUE के ऊपर। हम देखेंगे कि आखिर GROSS ANNUAL VALUE कैसे कैलकुलेट की जाएगी। इसी वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। मैं आपसे सजेस्ट करूँगा कि आपने अगर मेरे पुराने वीडियो को नहीं देखा है तो उसको सबसे पहले देख लीजिए, जिससे आपको हेल्प होगी इस वीडियो को समझने में। आपकी सिंप्लिसिटी के लिए मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि ये जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है नीचे दिया हुआ, उसमें मैं अपना पुराना वीडियो शेयर कर दे रहा हूँ। आप पहले उसको देख लीजिएगा, फिर इस वाले वीडियो को देख लीजिएगा। और आज हम देख लेते हैं कि GROSS ANNUAL VALUE कैसे कैलकुलेट होगा। बहुत सिंपल तरीका है। आपके पास होगा क्या कि फेयर रेंट आपको पता होना चाहिए। देखो, जब भी किसी घर को आप लेने जाते हो तो उसका जनरल किराया कितना है वो होता है फेयर रेंट। वो फेयर रेंट आपके पास होगा। और इसके बाद अगली बात आती है म्यूनिसिपल वैल्यू की। यूजुअली सरकार उस घर की क्या नॉर्मली किराया रखती है तो वो होती है म्यूनिसिपल वैल्यू। तो जो भी जनरल किराया होता है, जो भी सरकारी वैल्यू होती है, बट ऑब्वियसली चीज़ें आप उससे ज़्यादा ही चार्ज करते हो, हायर जो भी होगा उसको हम लोग एफ आर वन का नाम दे देंगे। दूसरी तरफ उस लोकेलिटी में जनरली लोग कितना किराया चार्ज करते हैं, आप यूजुअली जो भी लोग किराया चार्ज करते हैं उसको हम लोग स्टैंडर्ड रेंट बोलेंगे। आप एफ आर वन यानी कि हायर वाले को और स्टैंडर्ड रेंट को कंपेयर करोगे और इन दोनों में जो सबसे लोअर होगा उसको आप यहाँ पे मेंशन कर दोगे, जिसका हम लोग नाम दे रहे हैं एफ आर टू। ध्यान रखिएगा, जेन्युइनली एफ आर वन और एफ आर टू का कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए हम यहाँ पे रख रहे हैं एफ आर वन और एफ आर टू। फिर ये जो लोअर वाली वैल्यू आई है जिसको हम लोगों ने नाम रखा है एफ आर टू, इसका कंपैरिजन हम करेंगे ट्वेल्व मंथ्स रेंट से, जिसको हम लोग एक्सपेक्टेड रेंट भी कहते हैं, और इन दोनों में से जो भी हायर होगा उसको हम लोग नाम दे देंगे GAV का, उसको हम लोग GROSS ANNUAL VALUE consider करेंगे। इस फॉर्मूले को समझने का बिल्कुल आसान तरीका है higher lower higher, higher lower higher. तरीका क्या है, फेयर रेंट और म्यूनिसिपल वैल्यू में से जो हायर होगा वो होगा F R one, F R one और स्टैंडर्ड रेंट में से जो लोअर होगा वो होगा एफ आर टू, और एफ आर टू में से ट्वेल्व मंथ्स रेंट जिसको हम लोग एक्सपेक्टेड रेंट भी कहते हैं, इन दोनों में से जो हायर होगा वो हो जाएगी मेरी GAV। जनरली वो मेरी GAV हो जाती है। इसके अलावा कुछ बातें आपको बहुत अच्छे से समझने की जरूरत है, वो कौन सी बातें हैं जरा उसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। सबसे पहला पॉइंट आता है केस नंबर वन कि F R two is higher then it will be GAV। ध्यान से समझिएगा कि आप जो ऊपर अपने सॉल्यूशन सॉल्व किया है इसमें एफ आर टू यानी कि ये जो लास्ट वाली वैल्यू है, अगर ये वाली जो वैल्यू आ रही है जो हायर आ रही है, अगर ये एफ आर टू आ रहा है तो उस केस में एफ आर टू ही हमारी GAV होगी, तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एफ आर टू ही हमारी GAV होगी। लेकिन केस नंबर टू कहता है कि if twelve month rent is higher, यानी कि जो GAV की वैल्यू निकल के आ रही है ये ट्वेल्व मंथ्स रेंट वाली वैल्यू निकल के आ रही है, then also consider vacancy if any. तब उस केस में आपको वैकेंसी को कंसिडर करना पड़ेगा और वैकेंसी की वैल्यू को रिड्यूस करना पड़ेगा। मैं एक बात बहुत जल्दी से एक बार इसको फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। मैंने आपसे ये कहा कि हो सकता है कि यहाँ पे एफ आर टू की वैल्यू आए। अगर एफ आर टू की वैल्यू आएगी तो एफ आर टू ही हमारा GAV बन जाएगा। दूसरी तरफ अगर ट्वेल्व मंथ्स रेंट हमारा यहाँ पे हायर आता है तब उस सिचुएशन में हमें वैकेंसी को कंसिडर करना पड़ेगा। आइए इस बात को हम प्रैक्टिकली समझते हैं, जो चीजें हमको ज्यादा क्लियर करेंगी। यहाँ पे हमने एग्जाम्पल लिया है, इस एग्जाम्पल को पहले हम समझते हैं। एग्जाम्पल में दो केस हैं, केस नंबर वन और case number two. Municipal value इस केस में वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, फेयर रेंट इसका वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, स्टैंडर्ड रेंट वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है। दोनों ही सिचुएशन में जो चीजें करेक्शन मैंने चेंज की हैं वो है एक्सपेक्टेड रेंट, जिसको हम लोगों ने ट्वेल्व मंथ्स रेंट भी कहा था। ट्वेल्व मंथ्स रेंट यानी कि एक्सपेक्टेड रेंट हमारा बारह हजार पर मंथ है केस नंबर वन में और नाइन थाउजेंड है केस नंबर टू में। दोनों ही सिचुएशन में मैंने रखा है वैकेंसी है हमारी टू मंथ्स की। अब बताइए कि GAV क्या होगी। देखिए GAV कैलकुलेट करने के लिए आपको मैंने फॉर्मूला ऊपर बता दिया था, वो फॉर्मूला बहुत सिंपल था, उसी को हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। वो फॉर्मूला क्या था, एफ आर यानी कि फेयर रेंट और municipal value whichever is higher. ये देखिए फेयर रेंट हम लोगों ने क्वेश्चन से जो भी फेयर रेंट आया था वन लाख फिफ्टी थाउजेंड उठा करके यहाँ पे मेंशन कर दिया। फिर जो भी म्यूनिसिपल वैल्यू आई थी वो उठा करके यहाँ पे मेंशन कर दी। जो भी इन दोनों में से हायर था, जिसको हम लोगों ने नाम दिया था एफ आर वन, तो वन लाख फिफ्टी और वन लाख ट्वेंटी में से हायर है वन फिफ्टी, वन फिफ्टी और वन ट्वेंटी में से हायर है वन फिफ्टी, वो मैंने उठा के यहाँ पे लिख दिया। फिर क्वेश्चन में अगर हम चेक करें तो स्टैंडर्ड रेंट जो हमको दे रखा है वो है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये जो one lakh twenty thousand rupees है इसको भी हम लोग सोल्यूशन में डाल देते हैं, स्टैंडर्ड रेंट वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब हमें क्या करना, एफ आर वन और स्टैंडर्ड रेंट में से हमको कंपैरिजन करना है और दोनों में से जो लोअर होगा उसको हम लोग एफ आर टू मेंशन कर देंगे, जिसको हम लोग को एफ आर टू हमने दिया that will be lower value. अब इस लोअर वैल्यू को हम कंपेयर करेंगे एक्सपेक्टेड रेंट से। आप याद करो जो मैंने आपको फॉर्मूला दिया था, लोअर वैल्यू यानी कि एफ आर टू में हम लोग क्या करेंगे, एक्सपेक्टेड रेंट, एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब twelve month rent, twelve month rent के साथ हम कंपैरिजन करेंगे। तो इस सिचुएशन में अगर आप पहले वाले केस में देखो तो twelve, uh, months, twelve thousand per month है और दूसरे वाले में नाइन थाउजेंड पर मंथ है। तो हम ट्वेल्व मंथ्स रेंट के साथ इसका कंपैरिजन करेंगे। तो चलिए ट्वेल्व थाउजेंड के साथ अगर हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो ट्वेल्व थाउजेंड इंटू ट्वेल्व यानी कि ये हो जाएगा one lakh forty four thousand rupees. और अगर हम नाइन थाउजेंड का साथ कंपैरिजन कर रहे हैं तो नाइन थाउजेंड इंटू ट्वेल्व करोगे तो that will be one lakh eight thousand rupees. ये एक मिस्टेक है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, ये वन लाख एट थाउजेंड होगा। मैं यहाँ पे मेंशन कर दे रहा हूँ one lakh eight thousand rupees, ये है वन लाख एट थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, तो, अ, अगर आप इन दोनों का कंपैरिजन करो तो आप कंपैरिजन में क्या देखोगे कि यहाँ पे जो वैल्यू दे रखी है वो है one lakh forty four thousand और यहाँ पे जो वैल्यू दे रखी है वो है वन लाख एट थाउजेंड। तो वन ट्वेंटी और वन फोर्टी फोर में हायर क्या है वन फोर्टी फोर, और इसी तरह से वन ट्वेंटी और वन हंड्रेड एट में हायर क्या है वन ट्वेंटी। अब हमें क्या करना होगा, हमें GAV डिटरमाइन करनी होगी। GAV डिटरमाइन करने में हमने क्या आपको बताया था, एक बार जल्दी से डिस्कशन करते हैं कि अगर एफ आर टू ज़्यादा होगा तो एफ आर टू ही हमारी GAV बनेगी। आप जरा चेक करो इन दोनों में वन फोर्टी, वन ट्वेंटी और वन फोर्टी फोर में अगर आप चेक करो तो वन फोर्टी फोर हायर है, यानी कि वन ट्वेंटी हायर नहीं, एफ आर टू हायर नहीं है। दूसरे वाले केस में चेक करिए अगर आप, तो दूसरे वाले केस में 120 और 108 में 120 हायर है, यानी कि एफ आर टू ज़्यादा है। अगर एफ आर टू ज़्यादा होगा तो मेरी G A V F R two होगी, यानी कि वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड होगी। दूसरे यानी केस नंबर वन में अगर आप देखिए तो इन दोनों में 144 ज़्यादा है, यानी कि एक्सपेक्टेड रेंट ज़्यादा है, और अगर एक्सपेक्टेड रेंट ज़्यादा है तो हम वैकेंसी को कंसिडर करेंगे। अगर हम वैकेंसी को कंसिडर करेंगे तो क्या होगा, आप जरा चेक करिए कि सॉल्यूशन ने दे रखा है कि क्वेश्चन ने दे रखा है कि टोटल हमारे जो रेंट था वो था twelve thousand rupees per month और उसमें दो महीने की वैकेंसी थी। तो अगर ट्वेल्व मंथ्स रेंट हमारा हायर आता है तब उस केस में हम वैकेंसी को कंसिडर करेंगे। वैकेंसी है टू मंथ्स की, जिसका मतलब हो गया कि हमको मिला होगा टेन मंथ्स, तो ट्वेल्व थाउजेंड इंटू टेन करोगे तो आएगा one lakh twenty thousand rupees. That means इस केस में हमारी GAV हो जाएगी one lakh twenty thousand rupees. Sir थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई, कंफ्यूजन ये कि एफ आर टू भी वन ट्वेंटी है, जी ए भी वन ट्वेंटी है, तो क्या हम लोगों ने एफ आर टू को ही तो नहीं लिख दिया? ऐसा नहीं है, मैं रिपीट करता हूं। मान लेते हैं कि यहां पे अगर हमारी वैकेंसी, एक मिनट के लिए मान लो कि यहां पे अगर थ्री मंथ्स होती, मैं इसको यहां पे बाकायदा सॉल्व करके दिखा रहा हूं। मान लेते हैं कि अगर हमारी यहां पे वैकेंसी थ्री मंथ्स होती तो क्या होता, ट्वेल्व थाउजेंड इंटू नाइन, क्योंकि नाइन मंथ्स फिर हमारा घर ऑक्यूपाइड था, तो ट्वेल्व थाउजेंड इंटू नाइन हो जाती हमारी GAV. बेसिकली जब भी हमारा ट्वेल्व मंथ्स रेंट हायर आएगा एफ आर टू से, उस केस में हम वैकेंसी को कंसिडर करेंगे और उस केस में जितने महीने का किराया मिला है केवल उतने महीने की किराए को ही हम GAV में इनपुट देंगे। होपफुली आपको यहां तक की बातें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। Thank you for watching this video, have a nice day.